Hello everyone, hello dear student, आप सभी का स्वागत है weekly current affair क्लास में। Careerwill के द्वारा एक नया इनिशिएटिव लिया गया है कि आपको डेली करंट अफेयर क्लास के अलावा अब weekly current affair क्लासेस भी अवेलेबल कराई जाए, ताकि अगर वो लोग जिनके एग्जाम में बहुत कम क्वेश्चंस आते हैं current affairs से रिलेटेड, लेकिन वो हर एक क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होता है, वो उतना टाइम इन्वेस्ट नहीं कर सकते जिसमें वो डेली करंट अफेयर करें, तो बेस्ट है कि वो weekly current affair पढ़ें। लिमिटेड और बेस्ट क्वेश्चन का कंटेंट जो होगा वो आपको यहाँ अवेलेबल कराया जाएगा, ताकि वो क्वेश्चंस आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हों जहां पर नंबर जो क्वेश्चंस हैं वो काफ़ी कम रहते हैं। अगर आपके क्वेश्चन ज़्यादा होते तो आप डेली current affairs करते हैं, मंथली रिवाइज करते हैं, लेकिन अब वीकली रिवीजन भी करना होगा। तो चलिए आज की क्लास की शुरुआत करता हूं मैं आप लोगों के साथ। टॉप 40 क्वेश्चन लेकर आया हूं मैं आज की क्लास में, इस पूरे सप्ताह से संबंधित। इस तरह हर सप्ताह हम लेकर आएंगे। रविवार को ये क्लास हुआ करेगी और रविवार को आप फ्री रहेंगे, इस क्लास को देखेंगे और उसके बाद अपने current affairs के सेगमेंट को इंप्रूव कर लेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस क्लास की और देखते हैं हर एक सवाल क्या होने वाला है। भारत और सऊदी अरब की सेनाओं के बीच में उद्घाटन यानी पहली बार संयुक्त सैन्य अभ्यास कराया जा रहा है, उसका नाम क्या होगा? यहां दो चीजें इंपॉर्टेंट याद रखनी है कि जो संयुक्त सैन्य अभ्यास हो रहा है जिसका नाम सादा तंसीक होगा, ये किसके बीच में होगा? इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच में होगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह होगी कि इसका आयोजन कहां पर किया जाएगा, तो ये राजस्थान में किया जाएगा इस बार, यानी 2024 में ये राजस्थान में होगा। और तीसरी इंपॉर्टेंट बात कि इंडिया के और सऊदी अरेबिया के अंदर एक और एक्सरसाइज है जो नेवी की है, जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है, उसका नाम है अल मोहद अल हिंदी। ये तीन बातें याद रखनी है कि राजस्थान में होगी और उसके अलावा जो नेवी की एक्सरसाइज है उसका नाम है अल मोहद अल हिंदी। ये भी इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच में ही होती है, अल मोहद अल हिंदी, और इस बार ये राजस्थान में सादा तंसीक के नाम से। अगला क्वेश्चन है, नीतीश कुमार ने बिहार के मुख्यमंत्री के पद पर कितनी बार शपथ ले चुके हैं अब तक? आप जानते हैं कि 2024 का जो सबसे बड़ा पॉलिटिकल ड्रामा है वो यही है, बिहार में महागठबंधन का साथ छोड़कर वापस एनडीए की तरफ आ चुके हैं नीतीश कुमार। इससे पहले 8 बार मुख्यमंत्री बन चुके हैं, लेकिन इस बार पटना के राजभवन में एक बार फिर से उन्होंने नए मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है राज्यपाल राजेंद्र अर्लेकर से। याद रखिएगा उनका नाम। और साथ में ये 9वीं बार बिहार के मुख्यमंत्री बन चुके हैं और साथ में दो लोगों को इन्होंने उप मुख्यमंत्री बनाया है, जिसमें एक है इनके सम्राट चौधरी और एक है विजय कुमार सिन्हा। ये जो नाम होने वाले हैं विजय सिन्हा, यानी कि ये यहाँ के नए उप मुख्यमंत्रियों में शामिल होंगे।
याद रखिए भाई, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, हाल ही में कौन सा भारतीय खिलाड़ी सबसे उम्र दराज ग्रैंड स्लैम चैंपियन बन चुका है? आप जानते हैं कि इस साल जनवरी की बात हम जब करते हैं 2024 के अंदर, तो आपको याद आता है कि ऑस्ट्रेलियन ओपन का आयोजन किया जाता है और जो ऑस्ट्रेलियन ओपन है जनरली तौर पर हम बात करें तो वहां पर फाइव डिफरेंट कैटेगरीज रहती हैं। सिंगल मेन और वुमेन्स का रहता है, उसके अलावा मिक्स का रहता है डबल, और ये मेंस और वुमेन्स का डबल भी रहता है। तो फिलहाल मेंस डबल कैटेगरी की अगर हम बात करेंगे तो वहां पर जो एक इंडियन प्लेयर है उनका नाम क्या होने वाला है, दैट इज लिएंडर पेस, जिन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन के यहां पर डबल्स की कैटेगरी में जीत लिया और ये सबसे अधिक उम्र वाले ग्रैंड स्लैम विजेता बन चुके हैं। अगला क्वेश्चन क्या होगा बताइए, हाल ही में गोल्डन टाइगर को किस राष्ट्रीय उद्यान में देखा गया है? तो रिसेंटली एक गोल्डन टाइगर देखा गया है जिसके शरीर पर गोल्डन धारियां बनी हुई है बेसिकली, और इसको देखा गया रिसेंटली काजीरंगा नेशनल पार्क के अंदर, काजीरंगा टाइगर रिजर्व के अंदर, जो आप जानते हैं आसाम के अंदर आता है। इससे पहले भी मैं आपको बताऊं तो एक ब्लैक टाइगर देखा गया था, वो टाइगर जिसके शरीर पर ब्लैक लाइंस बनी हुई थी, और ये टाइगर देखा गया था उड़ीसा के सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो आपको याद आएगा सर, टाइगर का जिक्र आते ही हमने साउथ अफ्रीका और नामीबिया से 20 टाइगर्स जो है वो इंडिया में लेकर आए थे, इंपोर्ट किए थे एक तरह से ये कह सकते हैं, लेकिन उनमें से ज्यादातर के हालात खराब हो चुके हैं, उनको मध्य प्रदेश के कुनो पालपुर टाइगर रिजर्व में रखा गया था। फिलहाल यहां पर याद रखेंगे कि सर ये गोल्डन टाइगर जो मिला है काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि आसाम में आता है। अगला क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने Students Islamic Movement of India, SIMI कहते हैं जिसे, के खिलाफ अगले प्रतिबंध को पांच सालों के लिए फिर बढ़ा दिया है? आप जानते हैं, देखो किसी भी पर, संस्था पर प्रतिबंध लगाना और स्पेसिफिकली जो देश की एकता, अखंडता और देश में आतंकवाद को यानी बढ़ाने की और एकता अखंडता को तोड़ने की कोशिश करते हैं, ऐसे जितने भी संगठन माने जाते हैं जिनको भी डिफाइन किया जाता है, उन पर प्रतिबंध लगाने की जिम्मेदारी गृह मंत्रालय की होती है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की होती है। और उसी में उत्तर प्रदेश से में स्थित ये एक और संस्था है जिसको सिमी कहा जाता है, इस पर भी गृह मंत्रालय के द्वारा प्रतिबंध लगा दिया गया, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, कोमोरोस के नए राष्ट्रपति के रूप में पुनः चुना गया है। कोमोरोस जो देश है इसके राष्ट्रपति, और ये नाम ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए था क्योंकि 2023 के एग्जामों में बार बार आ रहा था सर, और ये है अफ्रीकन यूनियन, एक संस्था जो कि जी ट्वेंटी का इक्कीसवां सदस्य देश बन चुका है। ये सारा पॉइंट याद रखना जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। और इसके भी अध्यक्ष जो होंगे ये वही होंगे जो कोमोरोस के प्रेसिडेंट होंगे। दोनों में कॉमन प्रेसिडेंट की बात हो रही है सर, एक देश का प्रेसिडेंट ही उस संस्था का प्रेसिडेंट भी होता ही है, ऑब्वियस है। तो यहां इनका नाम है अजली असोमनी।
तो अजली असोमनी का नाम याद रखना है जस्ट, और ये अफ्रीकन यूनियन जो कि 55 कंट्रीज का एक ग्रुप है, जो कि ट्वेंटी फर्स्ट मेंबर है जी ट्वेंटी का, उसके अध्यक्ष भी है अजली असोमनी। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के पुलिस विभाग ने महिला क्रिकेटर दीप्ति शर्मा को डीएसपी नियुक्त किया है? एक्चुअली आप देखते हैं कि कोई भी ऐसा क्रिकेटर होता है स्पेसिफिकली तो उसको किसी ना किसी पोस्ट पर प्रमोट किया जाता है, उसको ऑनरी यानी कि सम्मानित करने के लिए। और यहां बात हो रही है दीप्ति शर्मा की, जिनका संबंध उत्तर प्रदेश के आगरा से आता है और ये अब भारतीय क्रिकेट टीम का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है। तो ऑब्वियस इनको डीएसपी के पद पर नियुक्त किया गया है उत्तर प्रदेश की पुलिस के अंदर, यानी उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा। तो महिला क्रिकेटर दीप्ति शर्मा उत्तर प्रदेश में डीएसपी के रूप में पदोन्नत की गई है। हाल ही में सड़क दुर्घटनाओं को रोकने के लिए एक कॉन्सेप्ट लेकर आया गया है कि हर 30 किलोमीटर पर एक सड़क सुरक्षा बल तैनात होगा और ये 30 किलोमीटर के डिस्टेंस पर एक गाड़ी होगी जिसमें ये सड़क सुरक्षा बल के लोग होंगे और जब भी किसी प्रकार का कोई एक्सीडेंट होगा उसको सबसे पहले पहुंचना, उन लोगों को हॉस्पिटलाइज करना, उनकी जान को बचाना, ये सबसे मुख्य होगा। और ये सड़क सुरक्षा बल नाम का एक नया कॉन्सेप्ट डेवलप किया गया, इनिशिएट किया गया है पंजाब की सरकार के द्वारा। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान है। वैसे आपको यह भी याद रखना है सर, पंजाब के अंदर जो राज्यपाल हैं, जो गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित, उन्होंने वह भी इस्तीफा दे दिया है। हमारे अगले क्वेश्चन में शायद उसकी बात जरूर होगी, लेकिन पंजाब में ये सड़क सुरक्षा बल की शुरुआत की जा रही है। भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण, जो ट्राई, जो टेलीकॉम कंपनियों को रेगुलेट करने का काम करता है, सारी टेलीकॉम कंपनियां भारत की इसी के अंतर्गत कार्य करती हैं और इसके अध्यक्ष पीडी वघेला थे। ये भी याद रखना कि किसको रिप्लेस करके लाया गया, तो पीडी वघेला इससे पूर्व अध्यक्ष थे, लेकिन अब उनकी जगह अनिल कुमार लाहोती बनाए गए, जो इससे पहले रेलवे बोर्ड के चेयरमैन थे। तो ये इंटरचेंज होता रहता। आप देखते हैं कि सर जो पीडी वघेला थे उनको हटा दिया गया, जो रेलवे बोर्ड के अंदर थे उनको वहां से हटाकर ट्राई के चेयरमैन के रूप में लाया गया। सारी टेलीकॉम कंपनियों का रेगुलेटर है ये और इसका हेड ऑफिस दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है, पिछहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में प्रदर्शित झांकियों में किस राज्य की झांकी ने प्रथम पुरस्कार जीता है? जब हम सारे राज्यों की झांकियों की बात करेंगे, टैब्लू की बात करेंगे, हर बार अलग-अलग राज्य की झांकी जो है वो विजेता बनती है, विनर बनती है और इसमें तीन स्पेसिफिक कैटेगरीज कह सकते हैं आप रहती है। एक तो सिंपल कैटेगरी रहती है, उसके अलावा एक पीपल्स चॉइस कहती है और एक कैटेगरी रहती है जिसमें डिपार्टमेंट और मिनिस्ट्रीज की टैब्लूज भी आती हैं।
तो पिछली बार उत्तराखंड जो था वो बेस्ट टैब्लू का अवार्ड जीता था, लेकिन अब की बार उड़ीसा की जो झांकी है वो बेस्ट टैब्लू रही थी, याद रखना, ये अवार्ड मिला इसमें। और गुजरात की झांकी को पीपल्स चॉइस यानी जनता द्वारा सबसे ज्यादा वोट दिए गए। और उसके अलावा जो डिपार्टमेंट्स की हम बात करते हैं, उन डिपार्टमेंट में संस्कृति वाला जो विभाग रहता है हमारा, या बाकी के जो विभाग रहते हैं उनको याद रखिएगा, तो संस्कृति विभाग वाला हमारा डिपार्टमेंट की कैटेगरीज में आगे रहा था। हाल ही में एक संगठन है जिसको इकोवास कहा जाता है, यानी कि economic community of West African States, यानी वेस्ट अफ्रीका में आने वाले देशों का एक संगठन है जिसको इकोवास कहा जाता है। और इस संगठन से हाल ही में तीन देशों ने निकलने की, अलग होने की बात कही है। वो तीन देश जो यहां से अलग होना चाहते हैं रिसेंट में, जिन्होंने कहा वो इस ग्रुप का हिस्सा नहीं रहना चाहते हैं, economic community of West African States नाम से जो बना है, वो तीन देशों में एक है बुर्किना फासो, माली और नाइजर। नाइजीरिया नहीं है, याद रखिएगा, नाइजीरिया है इसके अंदर, नाइजीरिया में ही इसका हेड ऑफिस भी बना हुआ है, लेकिन इस संगठन में याद रखिएगा बुर्किना फासो, माली और नाइजर अलग होना चाहते हैं। जिस तरह आपको याद होगा अंगोला नाम का एक देश है जो OPEC, OPEC, organisation of petroleum exporting countries है, जो ओपेक से अलग हो रहा है, वो अंगोला देश हो रहा है। चलिए आगे देखते हैं सर, भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार कौन बनी है? तो जब महिला का जिक्र आता है तो ऑब्वियस है बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ट्रांसजेंडर कहा जाए तो भी इंपॉर्टेंट होता है आज के समय में। और पहली बार भारतीय आर्मी जो इतनी पुरानी है लेकिन उसमें पहली बार महिला सूबेदार नियुक्त हुई हैं, उनका नाम होगा दैट इज प्रीति रजक। ये सारे ऐसे पॉइंट है कि जिनमें कुछ एक्सप्लेन करने की बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है, आपको सीधा सीधा नोट भी करना है, याद भी रखना है कि भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार बनी है प्रीति रजक। भारत का पहला अनुसंधान, पहला रिसर्च आईआईटी सैटेलाइट कैंपस जो होगा वो किस परिसर में स्थापित किया जाएगा? तो जो पहला आईआईटी रिसर्च सैटेलाइट कैंपस होने वाला है ये आईआईटी इंदौर के हिस्से में होगा। तो आईआईटी इंदौर जो है उसका एक जो कैंपस है उज्जैन के अंदर, याद रखिएगा, तो उज्जैन के अंदर आईआईटी इंदौर के द्वारा भारत का पहला रिसर्च सैटेलाइट कैंपस बनाया जाएगा। 2024 के खेलो इंडिया शीतकालीन खेलों का आधिकारिक शुभंकर क्या था? आप जानते हैं 2024 के जो खेलो इंडिया जो विंटर गेम्स की हम बात करते हैं सर, यहां पर उसका जो आधिकारिक शुभंकर मैस्कट, जो एक तरह का कार्टून पिक्चर आप देखते हैं किसी भी इवेंट को लेकर, तो इस बार उसको नाम दिया गया था शान।
इस बार उसको क्या नाम दिया गया था? शान। और शीतकालीन जो खेल होते हैं आपके हमेशा वो जम्मू कश्मीर और लद्दाख के क्षेत्र में होते हैं, क्योंकि शीतकालीन खेलों के जितने भी गेम्स हैं वो हमेशा मोस्टली बर्फ में और सर्दी में होते हैं, विंटर्स में होते हैं, जो कि आपके पास इस बार गुलमर्ग में यानी जम्मू कश्मीर में हुए थे। डिले किए गए, लेकिन फरवरी 2024 में इनको पूरा कर लिया गया। भारत में पहली बार प्रयोगशाला में विकसित मछली का मांस पहली कहां हो रही है? मछली का मांस वो भी लेबोरेटरी में बनाया जा रहा है। एक लैब के अंदर मछली का मांस जो है वो बनाया जा रहा है, और ये कहां पर होगा याद रखो, तो मछली का मांस बनाया जा रहा है केरला के अंदर, केरला की एक लेबोरेटरी के अंदर। भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक यानी करप्शन परसेप्शन इंडेक्स, तो करप्शन के मामले में जब हम बात करते हैं देश की, तो हमारा भारत जो है वो करप्शन के मामले में जो पहले 85, पिचासीवें नंबर, छियासीवें नंबर पर आता था, 85, 86 पर ये मूव किया था इसने, लेकिन अब जो है वो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में हमारा भारत कौन से पायदान पर आ चुका है, याद रखना है भाई आपको। तो इससे पहले भी आप देखो याद कर चुके हो कि जब भी बात करप्शन की आती है, यानी सबसे ज्यादा मोस्ट करप्टेड या लीस्ट करप्टेड की बात आती है, तो डेनमार्क जो होता है वो नंबर एक पर सबसे कम करप्शन वाला होता है, जबकि इंडिया की रैंक अब 93, तिरानवे हो चुकी है, यानी करप्शन की मात्रा बढ़ चुकी है। इसके अकॉर्डिंग रैंक में हम थोड़ा सा नीचे पहुंच गए हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने 2024 को किस वर्ष के रूप में घोषित किया? जैसे हर बार यूएनओ के द्वारा, इंडियन आर्मी के द्वारा, आरबीआई के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा एक वर्ष को नाम दिया जाता है। यूएन ने 2024 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमेलिड्स कहा है। उसी प्रकार याद रखना हमारी इंडियन आर्मी ने 2024 को, सॉरी इंडियन नेवी ने 2024 को नौसेना नागरिकों का वर्ष घोषित किया है। नौसेना नागरिकों का वर्ष घोषित किया है 2024 को हमारी इंडियन नेवी ने। झारखंड में हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के बाद ईडी के द्वारा यानी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जो भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच करती है संस्था, उसके बाद झारखंड के नए मुख्यमंत्री के रूप में कौन बनाए गए, उनका नाम याद रखिए, और उनको वहां के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन जो है उनके द्वारा शपथ दिलाई गई। ये है चंपाई सोरेन, झारखंड के नए मुख्यमंत्री बने। किस तमिल अभिनेता ने अपनी राजनीतिक पार्टी की घोषणा कर दी और उस पार्टी का नाम तमिलगा वेट्टी कज़गम रखा जाएगा? तो याद रखिएगा जो एक साउथ के सुपरस्टार हैं, बॉलीवुड में भी काम कर चुके हैं और फिलहाल उनका नाम है विजय सेतुपति। तो विजय सेतुपति जो होंगे बेसिकली यहां पर उनकी अपनी खुद की एक पार्टी होगी जिसका नाम तमिलगा वेट्टी कज़गम होगा। आई थिंक इसमें तो आपको कोई डाउट, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इजीली बस इसको याद रखेंगे। विजय सेतुपति या विजय थल, माफ कीजिएगा यहां पर क्योंकि दोनों नाम बहुत क्लोज है और ये विजय थलपति होंगे, देवरकोंडा तो नहीं होने वाले, तो विजय थलपति होंगे।
अगला क्वेश्चन क्या है, किस मंत्रालय ने ट्रैक चाइल्ड पोर्टल और घर यानी गो होम नाम से एक शुरुआत की है, जिसका नाम होगा go home and reunite घर कहा जाएगा, जी एच ए आर कहा जाएगा बेसिकली। और ये पोर्टल लाया गया है ताकि उन बच्चों को ट्रैक किया जा सके जो जनरली खो जाते हैं उनके लिए। तो ये काम किसका हो सकता है, वैसे ही याद रखना है, नेशनल जो कमीशन होता है प्रोटेक्शन फॉर चाइल्ड राइट का, या फिर हो सकता है ministry of women and child development. इसके अलावा और कोई नाम नजर नहीं आता चाइल्ड के लिए। यहां पर घर नाम का एक पोर्टल लॉन्च किया गया। हाल ही में किस विश्वविद्यालय ने मानव का डीएनए जो होता है उसको प्रिजर्व करने, उसको रिजर्व करने के लिए एक bank बनाया है स्पेसिफिकली। तो यहां पर मानव डीएनए bank की स्थापना और वन्य जीव जो होते हैं उनका डीएनए bank जो होगा उसको भी लाया जाएगा। ये किया जा रहा है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के द्वारा, बीएचयू के द्वारा मानव डीएनए bank बनाया जा रहा है। 2024 में जो पेरिस में ओलंपिक होने वाले हैं उसकी जो मशाल है, जो रिले है बेसिक तौर पर, वो इंडिया से जाएगी जब, तो इंडिया में उसका होल्डर कौन होगा? क्योंकि ये 68 जो देश की एक पूरा राउंड लेगी, दुनिया के ज्यादातर देशों में मूव करेगी ये मशाल और पेरिस पहुंचेगी, जहां पर ये ओलंपिक का आयोजन होना। इसमें हमारे पहले Olympic gold medallist individual category में भारत के अभिनव बिंद्रा जो है उनके द्वारा थमा जाएगा इसको। वैश्वीकरण की दिशा में एक ऐतिहासिक कदम को चिन्हित करते हुए यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यूपीआई को आधिकारिक तौर पर पेश किया गया है। कहां पर? तो हमारा जो यूपीआई होगा, जो एनपीसीआई के द्वारा बनाया गया है, ये इंडिया और कई छोटे-छोटे देशों में लागू था, लेकिन अब इसको आधिकारिक तौर पर एफिल टावर यानी पेरिस फ्रांस में भी लागू कर दिया गया, लॉन्च कर दिया गया सर। तो अब यहाँ कोई समस्या नहीं होगी और लगातार आप देखेंगे कि दुनिया के अलग-अलग देशों में इसको पेश किया जाएगा और वहां की सरकारों के साथ समझौता किया जाएगा इसके इस्तेमाल को लेकर। जस्टिस रंज-, रंजना प्रकाश देसाई की किस राज्य में यूनिफॉर्म सिविल कोड कमेटी के अध्यक्ष को बनाया गया है? याद रखिएगा हमारा पहला राज्य जिसने यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू कर दी है वो उत्तराखंड राज्य है, पुष्कर सिंह धामी जिस राज्य के मुख्यमंत्री और जनरल गुरमीत सिंह जिस राज्य के राज्यपाल है, याद रखना। और यहां पर रंजना प्रकाश देसाई की रिपोर्ट लाई गई, उस रिपोर्ट के आधार पर इसको बनाया गया है। और इसमें जो ट्राइबल एरियाज हैं हमारे उत्तराखंड के, जो अलग-अलग आदिवासी समूह हैं, ट्राइब्स हैं, उनको यूसीसी से बाहर रखा गया, उनको यूसीसी के अंदर शामिल नहीं किया गया, यानी उन पर वो नियम लागू नहीं होंगे जो समान नागरिक संहिता में होते हैं, यानी कि उन पर वो जो अपने खुद के जो कल्चरल चीजें हैं, उनकी जो आदिवासी समूह का जो कानून है, जो न्याय है, उनका अपना खुद का सिस्टम है, वो उसको फॉलो कर सकते हैं।
टॉमटॉम के अध्ययन के अनुसार 2023 में सबसे अधिक भीड़ भाड़ वाला शहर कौन सा होगा? तो आपको याद रखना है कि सबसे अधिक भीड़ भाड़ जो होगी वो यहाँ पर लंदन में मानी गई है, क्योंकि लंदन जो होगा सबसे कंजस्टेड है। इसमें टाइम को लिया गया है कि 10 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करने में उनको कितना वक्त लगा, सबसे ज्यादा वक्त उन्हें लंदन में लगा, यानी कि ये सबसे कंजस्टेड माना गया। अंतरिक्ष में उड़ान भरने वाली भारत की पहली महिला रोबोट अंतरिक्ष यात्री कौन है? तो मेरे भाई याद रखना, तो अंतरिक्ष में उड़ान भरने वाली जो भारत की पहली महिला रोबोट, महिला रोबोट अंतरिक्ष यात्री हैं, उनको नाम दिया है व्योम मित्र। उनको व्योम मित्र नाम दिया है, अंतरिक्ष महिला रॉकेट यात्री होंगी। हाल ही में उत्तराखंड न्यायालय जो उच्च न्यायालय है नैनीताल के अंदर, उसकी पहली महिला मुख्य न्यायाधीश के रूप में कौन शामिल किया गया? देखो याद रखना है कि उत्तराखंड जो न्यायालय है नैनीताल में है, लेकिन जल्द ही यह हल्द्वानी में शिफ्ट किया जाएगा, यानी इसका जो परिसर होगा वो शिफ्ट होने वाला है। और यहाँ पर जो राज्य मुख्य राज्य इस हाईकोर्ट की चीफ जस्टिस है वो पहली बार महिला बनी, इसलिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज तो कई सारे उच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीश बदले हैं, उसकी पूरी लिस्ट यहाँ बनाई गई है, उसको आप देख सकते हैं। लेकिन फिलहाल हम बात कर रहे हैं यहाँ पर किसकी, जस्टिस ऋतु बहरी की। अगला क्वेश्चन है, नई दिल्ली विश्व पुस्तक मेला 2024 जो हर बार होता है, आप जानते हैं, दिल्ली के प्रगति मैदान में, जहां पर भारत मंडपम कन्वेंशन सेंटर भी बना हुआ है, और ये दिल्ली के प्रगति मैदान में होने वाले विश्व पुस्तक मेला 2024 का अतिथि देश कौन होगा, चीफ गेस्ट जो होगा, यानी गेस्ट कंट्री के रूप में जो होगा वो इस बार सऊदी अरेबिया होगा, इस बार सऊदी अरेबिया होगा। हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित ने इस्तीफा दे दिया है? तो याद रखिए भाई, बनवारी लाल पुरोहित जो है वो चंडीगढ़ के प्रशासक रहे, एडमिनिस्ट्रेटर रहे, क्योंकि चंडीगढ़ एक केंद्र शासित प्रदेश और पंजाब के राज्यपाल गवर्नर रहे, तो पंजाब का राज्यपाल ही हमेशा चंडीगढ़ का भी एडमिनिस्ट्रेटर होता है, लेफ्टिनेंट गवर्नर की पोस्ट जैसा होगा। तो याद रखना यहाँ पर चंडीगढ़ भी कह सकते हैं या फिर इसको हम यहाँ पर पंजाब भी कह सकते हैं, या फिर चंडीगढ़ एंड पंजाब आप दोनों कह लीजिए, क्योंकि दोनों सेम ही होते हैं। अल सल्वाडोर जो एक देश है, ये सेंट्रल अमेरिका में आता है और इस देश की राजधानी सैन सल्वाडोर है। अल सल्वाडोर के राष्ट्रपति के रूप में किसे नामित किया गया, दोबारा से चुना गया है, और ये वो देश है जहां कुछ साल पहले क्योंकि बिटकॉइन को लीगलाइज कर दिया गया था, लीगल टेंडर, यानी यहाँ के हर चीज के लेन देन में बिटकॉइन करेंसी का ही इस्तेमाल किया जाता, वो यहाँ की ऑफिशियल करेंसी बनाई गई थी और ये बहुत न्यूज में रहा था अल सल्वाडोर, जहां के नई बुकले जो है उनको राष्ट्रपति के रूप में दोबारा से चुना गया है। हाल ही में 30 लाख करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर लिया है बाजार पूंजीकरण मार्केट कैपिटलाइजेशन का, और ऐसा करने वाला जो हमारा पहली भारतीय कंपनी या पहला भारतीय समूह बना है वो कौन सा होगा? वैसे अभी 20 लाख करोड़ का जो आंकड़ा है वो याद रखना रिलायंस कंपनी ने पार किया, लेकिन 30 लाख करोड़ का आंकड़ा टाटा ग्रुप ने, और इसके आप जानते हैं कि एन चंद्रशेखरन जो टाटा ग्रुप के अध्यक्ष हैं, रतन टाटा जी तो अभी इसकी जिम्मेदारी नहीं संभाल रहे हैं, एन चंद्रशेखरन संभाल रहे हैं। वैसे रतन टाटा जी को अभी कई सारे अलग अलग राज्यों के पुरस्कार दिए गए, उसमें ऑस्ट्रेलिया देश में भी उनको सम्मानित किया गया है। सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में कौन चुना गया? आप जानते हैं सौराष्ट्र जो कि गुजरात में है, और गुजरात का ये जो क्रिकेट स्टेडियम है इसका नाम क्या रखा जा रहा है तो याद रखो, तो सौराष्ट्र क्रिकेट स्टेडियम का नाम रखा जाएगा निरंजन शाह स्टेडियम। निरंजन शाह स्टेडियम रखा जाएगा गुजरात के अंदर बनने वाला सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन का स्टेडियम। संयुक्त अरब अमीरात ने सुपर थर्टी जो के फाउंडर हैं, जो हमारे आनंद कुमार हैं, बेसिक तौर पर आप जानते हैं सर, उन्हें यहां पर एक प्रतिष्ठित वीजा जो बहुत कम लोगों को दिया जाता है, कुछ स्पेशल गेस्ट को दिया जाता है, और वो गेस्ट में सबसे पहले जो दिया गया था वो शाहरुख खान को दिया गया था दुबई के, क्योंकि वो ऑब्वियस से ब्रांड एम्बेसडर भी रहे थे इसीलिए। लेकिन संयुक्त अरब अमीरात द्वारा अभी हाल ही में आनंद कुमार जी को गोल्डन वीजा से सम्मानित किया गया, उनको दिया गया है। हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए निःशुल्क बस सेवा शुरू की है, यानी बस यात्रा निःशुल्क कर सकते हैं सभी ट्रांसजेंडर, ये बात की गई है। महिलाओं की बस यात्रा मुफ्त पहले ही की जा चुकी है इस राज्य में या केंद्र शासित प्रदेश में, वो है दिल्ली। तो दिल्ली में ट्रांसजेंडर को लेकर अभी नई घोषणा की गई है। हाल ही में किस राज्य ने आपदा चेतावनी उपकरण नीतीश नामक लॉन्च किया है? ये नाम कुछ कुछ मुख्यमंत्री के नाम से मैच कर रहा है, लेकिन इसकी अपनी खुद की एक फुल फॉर्म है जो कि आपको बताती है डिजास्टर को मैनेज करने से संबंधित है। तो डिजास्टर मैनेजमेंट को लेकर याद रखिएगा, हाल ही में बिहार की सरकार ने नीतीश नाम का जो एक पोर्टल है उसे लॉन्च किया है। मैंने आपको बताया बिहार के नौवीं बार मुख्यमंत्री बन चुके हैं इस बार फिर से नीतीश कुमार जो, लेकिन इस बार उनका संबंध एनडीए के साथ होगा। 2024 के लोकसभा चुनाव वो एनडीए के साथ मिलकर लड़ेंगे, लेकिन उसके बाद क्या करेंगे अभी ये कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि वो लगातार जो है वो बदलते रहते हैं। फिलहाल अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी जी ने किस शहर में भारत का पहला डिजिटल राष्ट्रीय पुरालेख संग्रहालय की आधारशिला रखी है? यानी भारत का पहला एपिग्राफी जो म्यूजियम होगा, जो पुरालेख, जो पुराने पुराने लेख मिलते हैं हमें जब हम कोई भी आर्कियोलॉजिकल या जियोलॉजिकल सर्वे करते हैं और उसमें जो पुरानी चीजें प्राप्त होती है जो कि हमारे सभ्यता को दर्शाते हैं, हमारे लिखित दस्तावेज हमें मिलते हैं, उन सब के लिए एक म्यूजियम जो होगा वो हैदराबाद में संग्रहालय बनाया जाएगा, यानी तेलंगाना के अंदर इसकी शुरुआत की जाएगी। और जी किशन रेड्डी जो कि हमारे देश के ministry of tourism and ministry of culture को भी मैनेज करते हैं, उन्हीं के द्वारा इसकी आधारशिला रखी गई। दुबई में 2024 में वर्ल्ड शिखर सम्मेलन हो रहा है, विश्व सरकार शिखर सम्मेलन, और उसमें जो अतिथि देश बुलाए गए हैं उसमें तीन देशों को चीफ गेस्ट बनाया गया है। ये 2024 में हो रहा है, नो डाउट। इसमें इंडिया और मालदीव के प्रेसिडेंट की आ, मालदीव के प्रेसिडेंट के साथ इंडिया के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की भी मुलाकात हुई है। लेकिन यहां पर आपको याद रखना है कि सर वो तीन देश जो होंगे उनको बुलाया गया चीफ गेस्ट के रूप में, जिसमें इंडिया, तुर्की और कतर होने वाला है। तो इंडिया, टर्की और कतर होंगे बेसिक तौर पर तीन देश। वैसे आपको याद होना चाहिए इसके अंदर एक और चीज की सर अभी एयर टैक्सी का जो कॉन्सेप्ट लाया गया है, पहली उड़ने वाली टैक्सी, एयर टैक्सी जो होगी वो भी दुबई में लॉन्च की गई है। अगला क्वेश्चन है, गूगल के रीब्रांडेड चैटबॉट का नाम क्या है? तो गूगल जो है हमारा, उसने अपने जो चैटबॉट है उसको रीब्रांड किया, यानी दूसरा नाम दिया है। तो रीब्रांडेड किया गया चैटबॉट को गूगल के द्वारा, उसका नाम जेमिनी रखा गया है। अगला है कि लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जो है बेसिकली ये म्यूजिक डायरेक्टर को दिया गया, और वो म्यूजिक डायरेक्टर हैं लक्ष्मीकांत प्यारेलाल की जोड़ी के प्यारेलाल शर्मा, यानी प्यारेलाल शर्मा जो महाराष्ट्र से रिलेट करते हैं। और ये याद रखिएगा, ये प्यारेलाल शर्मा जी को इससे पहले पद्म अवार्ड से भी इस साल सम्मानित किया गया। 2024 के पद्म पुरस्कारों की बात करेंगे उसमें भी इनका नाम आपको मिलेगा, लेकिन साथ में लक्ष्मी नारायण इंटरनेशनल अवार्ड भी इन्हीं को दिया गया है। कौन सा राज्य कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन व्यवस्था बहाल करने वाला पूर्वोत्तर राज्यों का पहला राज्य बना है? तो याद रखना, देखो हमारे पास हिमाचल प्रदेश में तो इस व्यवस्था को लागू कर दिया गया ओल्ड पेंशन स्कीम को, लेकिन अभी जो हमारे नॉर्थ ईस्ट के जब हम आठ राज्यों की बात करते हैं, सिक्किम से लेकर बाकी सभी राज्यों की, तो यहां पर जो सिक्किम है और सिक्किम के मुख्यमंत्री प्रेम तमंग है, उनके द्वारा अनाउंस किया गया कि वो राज्य में पुरानी पेंशन व्यवस्था को ही लागू करेंगे जो जहां की जनता चाहती है। क्योंकि अमूमन आप देखते हैं कि भाई जिसमें ज़्यादा बेनिफिट्स हो, जिसमें ज़्यादा फायदा हो, हमेशा सरकार से उसी की डिमांड की जाती है। हिमाचल प्रदेश में वादा किया गया था चुनाव जीतने से पहले कि हम इसको लेकर आएंगे, और अभी आप जानते हैं सिक्किम में भी इसको लागू करने की व्यवस्था होगी, सिक्किम में अपने खुद के चुनाव होंगे, उसके बाद क्या होगा कि ये व्यवस्था को लागू किया जाएगा, यानी वादा चुनाव से पहले होगा और जीतने के बाद वो पूरा किया जा सकता है। फिर तो अभी फिलहाल ये सारी इंफॉर्मेशन याद रखनी। इस वीकली करंट अफेयर क्लास में मैंने आपको लिमिटेड टाइम के अंदर लिमिटेड क्वेश्चन कराए जो आपके एग्जाम के लिए बेनिफिशियल हैं। ये एक रिवीजन क्लास है उन सभी के लिए जो डेली करंट अफेयर करते हैं, या फिर उनके लिए कंप्लीट क्लास है जो सिर्फ वीकली ही करंट अफेयर करना चाहते हैं, क्योंकि उनके नंबर ऑफ क्वेश्चन एग्जाम के अंदर कम रहते हैं, वो कम क्वेश्चन जो होते हैं वो इन क्वेश्चनों की मदद से आसानी से पूरे किए जा सकते हैं। तो इस इनिशिएटिव को अगर आप अप्रिशिएट करते हैं, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और शेयर कर दें इस वीडियो को दूसरों के साथ भी। Thank you everyone, thank you so much.